तो गाइस आज के इस वीडियो में हम Power Supply के ऊपर जानने वाले हैं, क्योंकि हमने पिछले वीडियो में दिखाया था हम ट्रांसफार्मर जो होता है उससे हमने अपने जो ये एम्पलीफायर होता है इसको चला के दिखाया था और उसके बारे में भी काफ़ी डिटेल में हमने बताया था कि वो कैसे आप बैटरी उससे चार्ज कर सकते हैं, किस तरह से वो आपको लेना है और कितने का मिलता है। और हम आज के इस वीडियो में हम आपके कमेंट पर, आपके बहुत सारे कमेंट आए थे कि सर आप SMPS के ऊपर कुछ डिटेल में बताइए कि ये कितने का मिलता है और उसको किस तरह से हम कार के जो एम्पलीफायर होता है बेस ट्यूब को अगर हम घर पे चलाएंगे तो कौन Power Supply के लिए SMPS भी लेस यूज़ में ले सकते हैं या नहीं, और ये कैसा काम करता है और कितने एम्पियर का हमें लेना चाहिए, ठीक है। और उसकी पूरी वायरिंग डिटेल में हम समझाएंगे आज की इस वीडियो में। तो वीडियो में बने रहिए लास्ट तक। तो चैनल पहली बार आए तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए हम इसको समझते हैं। ये हमारा पूरा SMPS है, जो सील्ड आप देख सकते हैं, ये वन ईयर की वारंटी के साथ हमने ख़रीदा है। कम से कम ये five hundred six hundred around ये हमने बाय किया है। और ये इसका कनेक्टर पोर्ट, इसके लिए हम एक अलग से ये केबल जो आती है, ये भी केबल भी हमने ख़रीदी हुई है। ये तीस से पचास रुपए के बीच में आपको मिल जाएगी कहीं भी कंप्यूटर की शॉप से, ये भी आपको कंप्यूटर की शॉप से मिल जाएगा। और इसमें इस टाइप का फ़ैन लगा हुआ है और इसका हम पूरे समझ लेते हैं किस तरह से इसमें काम करता है। ये ये थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट जो है वो तीस एम्पियर देगा और जो माइनस बारह वोल्ट जीरो पॉइंट फाइव इसके पूरी डिटेल लिखी हुई है। जो हमारा काम है बारह वोल्ट अट्ठारह एम्पियर, मतलब अट्ठारह एम्पियर ये हमें प्रोवाइड कर देगा। जो हमने ट्रांसफार्मर आपको दिखाया था वो करीब फाइव एम्पियर का था, मगर उससे भी हमारा ये काफ़ी अच्छा चलता है और चल रहा था, और कार की बैटरी भी हमारा वो चार्ज कर देता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा एम्पियर है। मगर अगर हमको काफ़ी अच्छा साउंड परफॉर्मेंस हमें अगर चाहिए, काफ़ी बेस हमें अगर बढ़ानी है, उस वक्त क्या होगा, जो ट्रांसफार्मर वो हमारा सही काम नहीं करेगा। मगर जो SMPS है उसके पास ज़्यादा एम्पियर आप देख सकते हैं, एम्पियर उतने का ट्रांसफार्मर फाइव हंड्रेड रुपीज़ का मुझे पड़ गया था अराउंड, और ये भी हमें फाइव हंड्रेड रुपीज़ का अराउंड हमें ये ट्रांस ये SMPS पड़ा हुआ है। Power Supply भी इसको हम बोलते हैं कंप्यूटर की, जो यही यही मेन यूनिट है, यही चीज़ हमारे कंप्यूटर को चालू करता है, ऑपरेट करता है, Power Supply देता है डी ए सी से डी सी पे। तो हम इससे अगर हम अपने सिस्टम को चलाते हैं या कार के स्टीरियो चलाते हैं तो किस तरह से हम इसको यूज़ में लेना, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे वायर्स होते हैं, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में डिटेल में समझाने वाले हैं, तो चलिए इसको हम खोल लेते हैं सिंपली, फिर हम आपको इस वीडियो में आगे दिखाते हैं। सो गाइस इस तरह का इसमें पूरे वायर्स मिलते हैं, तो हम इसको भी हटा लेते हैं।
सो इसमें आप देख सकते हैं, आपको देखने को मिल रहा है इसमें काफ़ी ज़्यादा वायर्स हैं, बहुत सारे इसके कनेक्टर पोर्ट, बहुत सारे वायर्स हैं। तो इसको किस तरह से हमें अपने इसे इसको चलाना है, हमारा जो होम थिएटर जो हम जिस तरह से यूज़ करने वाले हैं, कार के एम्पलीफायर को बेस ट्यूब बजाना है, तो उसके लिए हमें क्या करना रहेगा। तो इसमें बहुत सारे वायर है, इसको चालू करने के लिए इसमें हमें Power Supply देना रहेगा। इसका जो एक कनेक्टर है ये हमारा सिंपली लग जाएगा हमारे इसके SMPS पे जो पोर्ट बना हुआ है हमने दिखाया था उस पर ये कनेक्ट हो जाएगा। तो इसको हम कनेक्ट कर लेते हैं, फिर हम आपको इसमें दिखाते हैं। काफ़ी अच्छी केबल होती है, तो इसमें हमें इस कनेक्टर में इसको कनेक्ट कर लेना है। तो कुछ इस तरह से ये हमारा कनेक्ट हो गया। और इसको कनेक्ट होने के बाद अगर हम डायरेक्टली इसमें अल्टरनेट करंट पे लगा देंगे तो उसमें क्या होगा, ये हमारा चालू नहीं होगा, Power Supply इसमें चली जाएगी लेकिन ये हमें चालू नहीं होगा, इसमें Power Supply नहीं आएगी। तो उसके लिए क्या करना रहेगा, इसमें एक स्विच तरह का सिस्टम देते हैं, जैसे कंप्यूटर होता है एक बार वन टैप करते हैं तो ऑन होता है, उसी तरह के इसमें एक सिस्टम देते हैं। तो ये जो ग्रीन वाला वायर देख रहे हैं आपको, बाकी कोई और ग्रीन वायर इसमें नहीं रहता, केवल एक सिंपल ग्रीन वायर है। तो इस ग्रीन वायर को हमें ये जो ब्लैक है, किसी भी नेगेटिव वाले वायर जो जितने ब्लैक वाले हैं किसी में भी हमें इसको आपस में शॉर्ट करना है। कुछ इस तरह से आपको कनेक्ट ले लेना जिसमें कंटिन्यूटी हो। तो इसको हमें ग्रीन वाले से और एक इसके साइड ब्लैक वाले में हम इसमें शॉर्ट कर देते हैं। तो ध्यान से देखिएगा आपको कौन सा आप शॉर्ट कर रहे हैं, तभी ये हमारा ये SMPS चालू होगा। और इसको जब ये चालू होगा तो इसका जो फ़ैन है ये चालू हो जाएगा। आप इस तरह से इसको समझ सकते हैं कि हाँ ये चालू हो चुका है। तो चलिए हम इसमें शॉर्ट कर देते हैं, फिर हम इसमें आगे देखते हैं। ये हमने ग्रीन और ब्लैक में कर दिया। अब हम इसमें Power Supply देते हैं। तो गाइस हमने Power Supply दे दी है। अब हम आपको दिखाते हैं जो हमारा SMPS है उसका फ़ैन चालू हो चुका है। आपको दिख रहा होगा, हम इसको एक बार बंद कर देते हैं। देखिए ये हमारा बंद हो गया। इसको चालू करते ही हमारा फ़ैन चालू हो चुका है। तो ये चालू तब होगा जब आप इसमें कनेक्ट कर देंगे। इसको आपको परमानेंटली कट करके कनेक्ट कर देना है। सो गाइस इसमें हमें 12 वोल्ट के लिए क्या करना है, जितने भी आपको ये पीले कलर का येलो कलर का वायर दिख रहा है, ये जितने भी पोर्ट में आए हुए हैं सॉकेट में, सारे वायर को हमें कट कर लेना है, एक साथ कर लेना है। और जितने भी ब्लैक वायर है ये हमें ग्राउंड का काम करेगा। निगेटिव इन सारे ब्लैक जितने भी इसमें आपको ब्लैक ब्लैक वायर दिख रहे हैं सबको एक साथ कर लेना है। और ये जो येलो वाले हैं इनको एक तरफ कर लेना है। और इसमें जो एक ग्रीन वायर आ रहा है जैसे मैंने आपको बताया, तो इसको हमें ब्लैक के साथ अटैच कर देना है, ये चालू हो जाएगा हमारा SMPS। इस तरह से हमें इसमें वायरिंग करनी है। तो हम इसमें कट कर लेते हैं, एक साथ कर लेते हैं, फिर हम आपको इसको दिखाते हैं।
सो गाइस, इसके जितने भी ब्लैक वायर हैं उनको हमने एक साथ कर लिया और जितने भी येलो कलर के वायर हैं उनको एक साथ कर लिया। बाकी हमें वायर से मतलब नहीं है, ये सब उनको एक साथ या साइड में कर देना है। और जो इसको ग्रीन वाला है इसको हमें ग्राउंड कर देना है, जिससे कि हमारा SMPS ऑन हो जाएगा। इसको ये ऑन होने के बाद हम इसमें ये बारह वोल्ट हमें इसमें मिल जा रहा है। ये पॉजिटिव बारह वोल्ट, ये नेगेटिव बारह वोल्ट हमें डीसी सप्लाई ये हमें दे रहा है। तो इसको चेक करने के लिए हम क्या करते हैं, तो सबसे पहले हम इसमें साठ पचपन वाट का जो कार का हेडलाइट बल्ब आता है उसको हम इसमें ग्लो करके हम आपको दिखाते हैं किस तरह से ये वर्क कर रहा है। बाकी इसमें एक ऑटोमेटिक शॉर्ट फंक्शन है, अगर ये शॉर्ट होगा तो अब ये देखिए कनेक्ट कनेक्शन इसमें चला गया, ये ऑटोमेटिक ही बंद हो जाएगा, शॉर्ट सर्किट होने से ये बंद हो जाएगा और ये कुछ समय बाद ये ऑटोमेटिक चालू हो जाएगा। तो ये फीचर्स, ये फंक्शन इसमें अच्छा लगा है हमें, ताकि ये शॉर्ट सर्किट की वजह से कुछ डैमेज वगैरह ना हो जाए। तो हम इसको अब बंद करके ऑन करेंगे तो भी हमें ऑन हो जाएगा। ये हमने स्विच बोर्ड बंद किया और ऑन करते ही ये हमारा ऑन हो गया। फिर से हमें इसमें पावर सप्लाई आने लगी। तो हम इसको चेक करते हैं, एक वायर को इसमें लगा लेते हैं और दूसरे को इसमें लगाते हैं। सो गाइस, आप देख सकते हैं सिक्स, ये साठ पचपन वाट का बल्ब है जो कि ग्लो कर रहा है दोनों पॉइंट। देखिए एक हाई बीम, ये लो बीम, दोनों पॉइंट ग्लो कर रहा है। अब हम क्या करते हैं, नब्बे सौ वाट का बल्ब हम चेक करके इसमें देखते हैं। देखिए नब्बे सौ वाट का बल्ब है, तो इसको भी हम जला के देखते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी पावर सप्लाई इसमें मिल जा रही है, एकदम स्टेबल पावर सप्लाई है। ये देखिए नब्बे सौ वाट का ही बल्ब ईजीली ये ग्लो कर दे रहा है। तो इसमें शॉर्ट हो चुका है, इस वजह से ये देखो ये हमने गलती से शॉर्ट हो गया और ये हमारा बंद हो गया। तो ये चीज़ हमें बहुत अच्छी लगी इसमें। बाकी ट्रांसफार्मर ऐसा नहीं है, वो शॉर्ट हो गया तो भी तब तक की शॉर्ट रहेगा जब तक ध्यान, जब तक वो जल नहीं जाएगा। तो हमने इसको हमने चालू किया। अब हम इसी से अपने जो एम्पलीफायर है इसको आराम से ईजिली तरीके से इसको ऑपरेट कर सकते हैं और चला सकते हैं। बहुत ही अच्छी बेस और बहुत ही अच्छी पावर सप्लाई और बीस एम्पियर का करीब है, फिर भी कुछ नहीं तो हमें ये फिफ्टीन एम्पियर या ट्वेल्व एम्पियर तक देगा, जो कि हमें ट्रांसफार्मर से बेस्ट हमें ये चीज़ लगी है। तो दोस्तों I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद है लाइक करें, चैनल को पहली बार आए सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पर सेलेक्ट कर लें, क्योंकि हम ऐसे ही वीडियोस लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी और नए वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।